नमस्कार, हर हर महादेव, जय शिव शंकर शंभू। स्वागत है आप सबका अपने प्लेटफॉर्म private teacher dot com पे। नॉर्मलाइजेशन हो चुका है, अनाउंसमेंट भी हो चुका है kvs के साइट पर और हमारे चैनल पे भी। अब जहां तक रही बात हमारे इंटरव्यूज की, सो आपके 10 मई से पहले ही जहां तक सारी चीजें हो जाएंगी। जी हाँ, बिफोर टेंथ में आपकी सारी चीजें हो जाने वाली हैं, जो अभी तक सुनने में आया है उसके अकॉर्डिंग। तो आपके पास अगर देखा जाए आज से भी जोड़ करके तो हार्डली 20-22 दिन बचे हैं आपके पास में आपके इंटरव्यू की तैयारी के लिए। आपको लग जाना है, अगर 10 तक नहीं भी होती है तो 15-20 तक तो आपका इंटरव्यू चला ही जाएगा, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस हो चुका है, मार्क्स बढ़कर आने वाले हैं। तो अब वो 110 रहे हो या 120 रहे हो या 125 रहे हो, किसके कितने मार्क्स जंप करेंगे और क्या जाएगी कट ऑफ, तो फाइनल आंसर की आने के बाद या रिजल्ट आने के बाद ही पता चलने वाला है, इज इट? तो चलिए, जो हमारी ये इंटरव्यू की श्रृंखला है जो चल रही है, जहाँ पे डेली आपको या तो एक Demo या कुछ आपको शॉर्ट्स के फॉर्म में वीडियोस मिल रही हैं, या फिर आपको वीडियोस मिल रही हैं कि अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया तो आप इसका क्या आंसर दोगे। तो ऑब्वियस सी बात है, we are not aware about that कि हमसे क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा। हम एक एक्सपेक्टेड चीज लेकर चल रहे हैं अपनी तैयारी में, और उन एक्सपेक्टेड चीज में आज का जो मेरा क्वेश्चन है वो ये है कि अगर बच्चा लेजी है तो आप क्या करेंगे। तो देखिए, मैं हमेशा आपसे यही बोलती हूँ कि आप दूसरों को सुनिए, उनके थॉट्स से आप आइडियाज लीजिए, बट किसी को आप फुल चेपिए मत वहां पे जाकर के, कि मतलब आपने किसी को सुना और आपने फुल टू फुल वही जाकर के वहां पे बोल दिया। आपको ये नहीं करना है। You need to take ideas and उन आइडियाज के थ्रू आपको अपना इनोवेशन करना है। सो, आप भी इस बिहाफ पे अगर आपके दिमाग में कोई भी आंसर आ रहा होगा, और देखिए अगर आप कमेंट करोगे तो that is good for you. आप कमेंट में अपने उन विचारों को लिखोगे जो आपके दिमाग में आएगा कि सपोज अगर एक बच्चा आलसी है, लेजी है, तो आप उसके लिए क्या करेंगे। इस बिहाफ पे आपके दिमाग में जो भी आ रहा है आप उसे लिखो, तो इस तरह से आपका भी एक क्वेश्चन तैयार हो जाएगा। मेरी इस वीडियो को देखने से ज्यादा आपके अपने इनोवेशन ज्यादा काम आएंगे, इज इट? तो चलिए, आप कमेंट करोगे, बताओगे है ये। मैं आपको बताती हूँ कि अगर मैं एक टीचर हूँ और मैं अगर kvs में जा रही हूँ इंटरव्यू के लिए, या मैं एक टीचर हूँ ही, क्लास में मैं जाती हूँ, and if I am finding it कि एक बच्चा जो है वो बहुत ही लेजी है, तो हम उस बच्चे को कैसे एक्टिव करेंगे, या कैसे हम उस बच्चे को जो उसका लेजीनेस है, लेजीपना है, जो कुछ भी आप बोलते हो, उसे हम कैसे दूर करेंगे, उसका आलस हम कैसे दूर करेंगे। तो the very first thing that we should know कि Why a particular child is lazy, जो बच्चा है वो लेजी क्यों है? देखिए, लेजी होने के पीछे भी बहुत सारे कारण होते हैं। बहुत टाइम पे ऐसा होता है कि बच्चा जो होता है वो चीजें करना चाहता है, बट कहीं ना कहीं उसमें आत्मविश्वास की कमी होती है। इस चीज को मैं आपसे ज्यादा अच्छे से इसलिए बता पा रही हूँ क्योंकि मैं अभी आपसे जब बात कर रही हूँ तो मेरे दिमाग में, मेरे आंखों के सामने मेरी क्लास चल गई थी कि बहुत बार ऐसा होता है कि अच्छे बच्चे भी होते हैं और जब मैं कुछ एक्सप्लेन करने के बाद उनसे क्वेश्चन पूछती हूँ या मैं उनको बोलती हूँ come and do it on board, आके बोर्ड पे करो, तो they don't want to initiate, वो उठना नहीं चाहते हैं। तो बहुत सारे रीजन होते हैं। देखिए, जो अच्छे बच्चे भी हैं उनके मन में अगर ऐसा विचार आ रहा है, वो उठ नहीं रहे हैं, तो रीजन है कहीं ना कहीं उनको बेइज्जती का डर है कि I am a good student और अगर मैं बोर्ड पे गया या मैंने अभी आंसर दिया और अगर ये आंसर गलत हुआ तो मेरी इंसल्ट हो जाएगी। दूसरा, कहीं ना कहीं जो बच्चा थोड़ा सा एक आपके मीडियोकर में आता है उसके दिमाग में ये चीज रहती है कि यार ये आंसर इसका है भी या नहीं है, वो उसके अंदर कॉन्फिडेंस का लैक होता है। और जो वीकर सेक्शन में बच्चे आते हैं वो आंसर जानते ही नहीं है, इसलिए they don't want to initiate. तो एक तो ये रीजन हो जाता है। तो पहली चीज ये है कि हमें बच्चों को मोटिवेट करना है कि बेटा ठीक है, whatever the question ma'am is going to ask you, आपको अगर आंसर गलत भी आता है तो try to at least speak. आप बोलोगे आपको गलत आंसर पे कुछ होने नहीं वाला है, बट हाँ आपका कॉन्फिडेंस जरूर बूस्ट होगा। आप उनको एग्जाम्पल दो कि सपोज अगर आपने यहाँ तक बोल आ गया है कोई विचार ना, आप उसे बोल दो। मैं बच्चों से यही बोलती हूँ, मैं देखो बहुत सुपरफिशियल बातें नहीं करूंगी आपके साथ में, मैं लिटरली बताऊँ, मैं बच्चों को यही बोलती हूँ कि बेटा मेरे दांत में ना एक होल हो रखा है, मैं कुछ भी खाती हूँ ना तो फंस जाता है, तो जब तक वो निकलता नहीं बाहर उलझन मची रहती है। तो इन द सेम वे मुझे पता है कि you know the answer, आपको आंसर पता है, वो यहाँ तक आपके आ चुका है, आप उसे बाहर निकाल दो, वरना फिर आपका डाइजेशन खराब हो जाएगा, आपको अनडाइजेस्टेड चीजें फिर आपको बेचैन करके रखेंगी। तो मच बेटर जो भी है यहाँ तक है उसे बाहर निकालो, बाकी मैं संभाल लूंगी कैसा है। तो बच्चे को ऐसे हम कॉन्फिडेंट करेंगे। बट ये सब देखो मैं आपको बता रही हूँ बातें कि यही हम कह सकते हैं। वहां पे आपको अपना एक बहुत ही इनोवेटिव वे लेके चलना है कि first of all we would try to know that कि why that particular child is lazy. यानी कि सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि जो बच्चा है वो लेजी क्यों है। Either the particular child is lacking interest in the particular topic, जो बच्चा है क्या वो मेरे ही सब्जेक्ट में उसका इंटरेस्ट नहीं है, या कोई ऐसी प्रॉब्लम है जिसलिए वो मेरे ही सब्जेक्ट में अपने लेजीनेस को दिखा रहा है, या सारे सब्जेक्ट में उसका यही हाल है। उसके बाद समटाइम ऐसा होता है कि बच्चा बीमार है तो भी वो लेजीनेस दिखा रहा होता है क्लास में। समटाइम ऐसा होता है कि बच्चा बचपन से ही वीक है और उस पर ध्यान नहीं दिया गया है, इसलिए वो लेजीनेस दिखा रहा है। तो the very first thing we would try to know that why the particular child is inactive, why the inactive ही बोलेंगे। देखो लेजी का मतलब अब क्लास में तो ऐसा हम कुछ काम करा नहीं रहे हैं कि हम बच्चे से कह रहे हैं कि बेटा जाके बर्तन धुलो, बच्चा जाकर के पानी लेकर आओ, बच्चा ये करो, बच्चा वो करो। लेजी मतलब द बच्चा इज इनएक्टिव।
तो the very first thing we would try to know that कि why the particular child is inactive, वो इनएक्टिव क्यों है। मे बी वो राइट नाउ अभी वो बीमार है, या he is lacking behind, uh, interest उसका नहीं है उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में, या उस बच्चे के मन में कोई और बात चल रही है, ये रीजन चल रहा है, या हो सकता है कि बच्चे की नींद ना पूरी हुई हो। तो बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। तो पहले अगर हम ऑब्जर्व करते हैं क्लास में कोई बच्चा इनएक्टिव है, वो आंसर नहीं दे रहा है, लगातार दो तीन दिन से ये चीज चलती चली आ रही है, तो we will find out the problem कि उसकी इस समस्या की जड़ क्या है। Then after we would try to remove that. अब कैसे रिमूव करेंगे? तो the first thing we can do कि पहले हम खुद से बच्चे को पास में बुलाएँगे और हम उसे पूछेंगे कि वाई आर यू इनएक्टिव, बेटा आप स्कूल आ रहे हो, आप पढ़ाई करो, अगर आप नहीं पढ़ोगे, अभी आप ध्यान नहीं दोगे तो एग्जाम टाइम में आप कैसा करोगे, आप अच्छे बच्चे हो, आप कर सकते हो। दूसरी चीज, हम उसको लीड बाय एग्जाम्पल, यानी कि हम खुद बच्चे के सामने बहुत ही एकदम से एक्टिव रहेंगे। और जाहिर सी बात है अगर हम पीआरटी क्लासेस के लिए जा रहे हैं तो खेल कूद के मेथड से ही हमें पढ़ाना है, प्ले वे मेथड से पढ़ाना है, तो हम क्लास को इंटरेस्टिंग बनाने की कोशिश करेंगे कि वो हमारा इनएक्टिव बच्चा भी एक्टिव होए, हंसे। और बच्चे ने आंसर दिया तो okay very good, we will clap for him, okay हम इसके लिए अब मंकी बुलाएँगे। तो इस तरह से छोटे छोटे हम बच्चों को अप्रिसिएशन देंगे कि जिससे वो इनएक्टिव बच्चा भी मोटिवेट होकर के आंसर देना शुरू कर दे। और प्ले वे मेथड का हम बहुत ज्यादा यूज करेंगे। हम बच्चों को अगर पॉसिबल है फील्ड वर्क, मतलब फील्ड वर्क का मतलब है क्लास के नीचे अगर उनको हम फील्ड में ले जा करके समझा सकते हैं तो हम वहाँ पे जाकर चीजें उन्हें दिखाएँगे। और एक सबसे बड़ी चीज जो हमें करनी है कि हम बच्चे के पेरेंट्स से बात करेंगे कि आई एम फाइंडिंग दिस कि बच्चा ऐसा ऐसे कर रहा है, क्या ये घर पे भी ये चीज कर रहा है। तो देखिए अगर घर पे भी बच्चा ऐसा कर रहा है तो that is our responsibility to, uh, क्या बोलते हैं उसको, टू रिमूव his, uh, habit, और इसकी इन चीजों को हमें दूर करना है। तो ऐसा करते हैं कि आप घर पे मतलब पेरेंट्स को हम समझा देंगे कि पेरेंट्स बच्चों को छोटे मोटे टास्क दें कि बेटा ऐसा करो वैसा करो, और धीरे धीरे वो उसकी हैबिट में इनबिल्ड हो जाएगा। इन द सेम वे हमें क्लास में करना है कि उस इनएक्टिव बच्चे को बुलाना कि ओके बेटा डोर क्लोज कर दो, ओके बेटा बगल से इस बच्चे को बुला के लेकर आ जाओ, अच्छा चलो मेरे साथ आप लेके चलो ये कॉपी स्टाफ रूम तक रख के आ जाओ, अच्छा आकर के कॉपी ले जाना स्टाफ रूम से। तो धीरे धीरे बच्चों के अंदर हम रिस्पॉन्सिबिलिटी की हैबिट डालेंगे और जिससे बच्चे के अंदर चीजें, अम, आ जाएँगी और धीरे धीरे करके बच्चे का जो लेजीनेस है वो दूर हो जाएगा। तो ये एक रही बात सार में, इतना हमें प्रवचन kvs में देना नहीं है, आपके कॉन्सेप्ट को क्लियर करना था, टीचर हूँ इसलिए ज्यादा अंदर तक घुस जाती हूँ, बट हमें फिर से एक बार मैं बता देती हूँ kvs में क्या बोलना है कि the very first thing we would try to know that कि why the particular child is inactive, why the particular child is lazy. After knowing the reason behind that his laziness in active inactiveness, we would try to just talk to his or her parents and we would try to talk to other teachers. Suppose if I am class teacher of that particular class, so I will convey the same message to the rest of the subject teacher कि that particular बच्चा is having this problem, तो we all have to do the group work. यानी कि हर एक क्लास का टीचर जब जा करके, वैसे मोस्टली मदर टीचर ही होती हैं, कोई एक टीचर जो बदलते हैं उनको हम चीजें कन्वे कर देंगे और इस तरह से एक समूह में प्रयास करके हम बच्चे को लीड बाय एग्जाम्पल करेंगे, एक्टिवनेस हम बच्चे के सामने दिखाएँगे, छोटे छोटे काम उसको देंगे, जिसके बाद उसके अंदर ये हैबिट इनबिल्ड हो जाएगी और जो बच्चा है वो एक्टिव हो जाएगा। और हम प्रोत्साहित करना शुरू कर देंगे क्लास के बाकी बच्चों को उनके छोटे छोटे इवेंट्स पे, छोटे छोटे कामों पर, जिससे बच्चा भी वो प्रेजिंग वर्ड्स अपने लिए सुनना चाहेगा। और हम बच्चे को भी जहाँ भी वो जैसे जैसे सुधार करता रहेगा हम उसको हर एक लेवल पे प्रोत्साहित करते रहेंगे। दैट प्रोत्साहन can be verbally, is it? आप जरूरी नहीं कि हर बार उसको चॉकलेट दो, आप मुँह से कि वेरी गुड, बहुत अच्छा किया, और यही सब चीज कन्वे करेंगे हम घर पे उसके पेरेंट्स को और बाकी सारे टीचर्स को। तो इस तरह से ग्रुप में हम एक पर्टिकुलर जो लेजी बच्चा है उसके लिए कार्य हम कर सकते हैं। Is it? I hope आपको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा होगा तो please do like, share, subscribe. नहीं अच्छा लगा होगा तो it's all up to you. हाँ, आप मुझे अपने कमेंट जरूर बताइएगा कि अगर आप क्लास में जाते हो, एक बच्चा इनएक्टिव है, लेजी है, तो what will you do for that particular child. Apart from that, next video आपको किस टॉपिक पे चाहिए आप ये भी हमें कमेंट करके बताइए। We would sorry I would try to just provide that video on that particular topic. और उसके अलावा Demo के लिए भी तैयारी आपको देखो मिल ही रही है, एक दो Demo हर एक दो दिन पे मिल ही जा रहा है आपको, तो Demo आपको मिलते रहेंगे। आप टॉपिक कमेंट में बता दो। ओके, चलिए आज के लिए इतना ही, बंद करते हैं। हर हर महादेव, जय श्री शंकर शंभू, भगवान आपका भला करे। ये नौकरी हमारी है, अब लग जाओ फिर से तैयारी है।